सदगुरु की प्यारी सा संगत जी, बिना विचार के हम सारा जीवन को गंवा के चले जाते हैं और विचार भी फिर आते हैं तो संसार के विवाद के, क्लेश के, झगड़े के आते हैं, वासना के आते हैं, कपट के विचार आते हैं। और जब तक विचार शुद्ध नहीं किया जाएगा तब तक परमात्मा की प्राप्ति नहीं हो सकती है। इसलिए हम संगत को ठीक करने के साथ-साथ अपने विचारों को ठीक करने का प्रयास करें। विचार बुरा ना आए, बुरा ना सोचें और कभी भी अपने मन से बुरा ना कहें, क्योंकि विषम रोग संसार है, औषध अलख विचार। तन मन निर्मल हो गया नितानंद उर्धार। अलख का विचार उर धारने से, भीतर धारण करने से तन मन निर्मल हो जाता है। और अलख विचार नहीं है, संसार का विचार विकार तन मन निर्मल नहीं करता, तन मन को मैला कर देता है। आए थे कुछ नफे को, खो दिया मुक्ता माल, किया न सौदा सत्य का। सुमर गोपाल गोपाल, आप नफा के लिए आए थे, मालिक के नाम की बंदगी करने के लिए आए थे, सिमरन करने के लिए आए थे, लेकिन विचार ने सारा खेल डामाडोल कर दिया। बहुत से लोग बड़े संघर्ष करते हैं, मंदिर भी जाते हैं, गुरुद्वारे भी जाते हैं, दिन रात मेहनत भी करते हैं, लेकिन मन का रस कहाँ है? मन में रस है निंदा में, चुगली में। मन का रस है विषय विकार में, मान में, बड़ाई में, लोभ में, लालच में मन डोलता रहता है, जिसकी वजह से आंतरिक यात्रा नहीं कर पाते हैं। रात्रि का ध्यान के दौरान सत्संग में मैंने इसी बात पे जोर दिया था, पहले अपनी रहनी को, आहार व्यवहार को, अपने विचार को ठीक करें। सभी संतों ने विचार का अंग लिखा है। उन्होंने कहा है कि बिना विचार के आप राम राम कहते रहो या मिश्री मिश्री कहते रहो, मुंह मीठा नहीं होगा। और आपका विचार मैला है, आपके माथे में तिलक माला गंठी पहनी है, माला गंठी और तिलक से सुधार नहीं होगा, उद्धार नहीं होगा, कल्याण नहीं होगा, जब तक आपका विचार ठीक नहीं होगा।
जिसका विचार ठीक है, भाव ठीक है, मन ठीक होगा, परमात्मा का दीदार भी होगा, परमात्मा का दर्शन भी करेगा। इसलिए गुरुदेव कहते हैं, विष खा करके सारा जीवन बर्बाद कर जाते हैं। नितानंद विष खाए कर सब जग मर मर जाए, जिस घट खुदा विचार की सो राम लो लाए। यहाँ भूख जिसके हृदय में है मालिक के नाम की, चाव है जिस जो मालिक से मिलने का चाव रखता है, जिसका हृदय में चाव है सत्संग में बैठना, सत्संग सुनना, वो बहाने नहीं करेगा। बहाना वही लोग करते हैं, आज ठंड है, आज ये है। मैं जानता हूँ ठंड में भी आने की प्रयास करते, लेकिन हम प्रयास करें। प्रयास छोड़ने का मतलब होता है बहाना। आपको भूख लगी है और आप बहाना नहीं बनाते, भूख नहीं आज नहीं खाएंगे, बस आज ठंड ज़्यादा है, क्योंकि खुराक है शरीर की, आप खाते हैं। जिन लोगों की लत है हुक्का बीड़ी की, वे ये नहीं कहते आज नहीं, आज ठंड है, आज हुक्का नहीं पिएंगे, बीड़ी नहीं पिएंगे, लेकिन ये कहेंगे नहीं आज सत्संग में नहीं जा पाएंगे, आज ठंड ज़्यादा है। मन के मते, मन के अधीन होकर के मन विषय विकारों में विचरण करता है और विचार मैला हो जाता है। इसलिए अपने विचारों को ठीक रखना, मन को ठीक रखना, मानव जीवन में ही आप राम नाम की दौलत को पा सकते हैं। इस बात को नोट करना, मानव जीवन के अलावा ये संभव नहीं है। देव और दानव के बीच की कड़ी मानव चोला है। देव भी बन सकता है और और ऊपर उठ के परमात्मा को भी पा सकता है, और दानव भी बन सकता है, नीचे गिर गया, और नरकगामी भी बन सकता है। अब आपके हृदय में कितनी प्यास है परमात्मा को मिलने की, आपके हृदय में कितना भाव है, कितना लगाव है, कितनी भूख है आपके भीतर में दर्शन की प्यास है, तो फिर आपकी बात बन जाएगी। विषम रोग संसार है ताम बैरी काल, औसत एक विचार की पल पल राम संभाल। स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं, विषम रोग संसार और उसमें बैरी काल है, जो विषय विकारों में मालिक के रास्ते से तोड़ के और बातों में भटकता रहता है जीव।
इसलिए आप विचार करिए, क्रोध नहीं करना, विरोध नहीं करना। क्रोध आता है, थोड़ा सा उफान होता है दूध का, लेकिन उस उफान में आप पता ना कितना नुकसान कर जाते हैं। जो नहीं बोलना वो बोल जाते हैं, जो नहीं करना वो कर जाते हैं, नहीं कहना किसी को कह जाते हैं। इसलिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, आपका विचार पवित्र होना चाहिए। आप जित मंदिर जाते, गुरुद्वारे जाते, लाभ क्यों नहीं हो रहा है? लाभ तो है, आप जितनी देर जाते हैं उसका बेनिफिट है, लेकिन आपका विचार ठीक नहीं तो आपको पूरा लाभ नहीं होता है। अगर आपका विचार ठीक है तो फिर आपको पूर्ण लाभ मिलेगा। इसलिए आप सबसे पहले तन मन निर्मल कीजिए, अपने मन को, अपने विचार को निर्मल करिए। रविदास महाराज कहते हैं, मन चंगा तो कटौती में गंगा, जिसका मन चंगा है उसके पास कटौती में गंगा है। मन को ठीक रखने के लिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, अभ्यास जरूरी होता है, संत की संगत जरूरी होती है। और जब संत की संगत करते हैं तो पवित्र विचारों को ठीक करना जरूरी है। इसलिए संत कहें, पहले वचन साधिए, दूजा साध दे, और तीजे मन को साधिए, गुरु सो राखे ने। पहले अपने बोल को कंट्रोल करना, क्योंकि बोल तो अनमोल है, जे कोई जाने बोल, हीरे तो दामा बिके बोल की मोल न तोल। हीरे जवाहरात की कीमत है, बोल की कीमत नहीं है। इसलिए बोल बड़ा संभल के बोलिए, बोल अनमोल है। धृतराष्ट्र के पुत्र ने, दुर्योधन ने एक ही शब्द कहा था द्रौपदी को, अंधों की संतान अंधी होती है। वो शब्द धृत दुर्योधन के दिल में छेद कर गया, चोट कर गया, और उन शब्दों ने महाभारत युद्ध करवा दिया। शब्द घर में परिवार को पाड़ देता है, अगर ऐसे शब्द बोल दिए जाएं परिवारों में दरार पैदा कर देता है। आपने देखा होगा छोटी-छोटी बातों पे घरों में झगड़े हो जाते हैं और भाई भाई एक दूसरे का दुश्मन हो जाता है। अगर उस दौरान आपका विचार ठीक है तो आप क्या करेंगे, उस बीमारी को टालने की कोशिश करेंगे, चुप हो जाएंगे। दूसरा घर चुप हो जाएंगे, भाई है, और फिर शांति से बैठ के उस बीमारी को सुलझाने की कोशिश कर सकते हैं। सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, खाम खा में बेकार के शब्दों को मत कहा करो, ऐसे शब्द मत करा कहा करो किसी की आत्मा ठेस पहुंचे, कोई हंस रोए, किसी की आत्मा दुख पाए, ऐसे शब्द मत कहा करो।
बोल विचार करके बोला करो, सोच समझ के शब्दों को बोलना चाहिए। गुरुदेव स्वामी नित्यानंद दयाल कहते हैं, काम क्रोध सब जहर है, लोभ मोह अभिमान, नरक माही ले जाते हैं नितानंद बिन ज्ञान। हम काम क्रोध की बातें करते हैं, लोभ मोह की बातें करते हैं, ये नरक में ले जाते हैं जीव को। और यहाँ पे शील क्षमा संतोष की बात करें, मालिक के नाम की बात करें तो आपका उद्धार हो जाएगा। जेती मन में वासना सकल नरक की खान, नितानंद हर पाइए जब ही विचारे ज्ञान। जितने भी तन में वासना उठती है वो सब नरक में ही जीव को ले जाती हैं। कोई भी वासना हो, कोई भी विचार हो, वो नरक में ले जाता है। नितानंद हर पाइए जब ही विचार है ज्ञान। परमात्मा तभी मिलता है जब हृदय में ज्ञान, मालिक के नाम की चर्चा करता है, मालिक के नाम का सिमरन करता है। इसलिए गुरुदेव कहते हैं, ले विचार मन थिर करे त्यागे विषय विकार, नितानंद उन नरों की काया कंचन सार। जो एक विचार को पवित्र लेके निर्मल जो होता है, विषय विकार को जो छोड़ देता है, जो द्वेष को कपट को छोड़ देता है, उन नरों की काया कंचन हो जाती है। नितानंद पूरा मिले पूरा प्रगट ज्ञान, पूरा के पाछे लगा डूबा सकल जहान। को पूरा सतगुरु मिल जाता है तो पूर्ण ज्ञान प्रगट हो जाता है। अधूरों के पीछे लग के सारा संसार डूब रहा है। मैं कल राजस्थान अपने रेवाड़ी वाले आश्रम में था, तो वहाँ एक बूढ़ी माई आई। नोरा जी, मैं पंद्रह वर्षों से एक आश्रम से जुड़ी हुई थी। कोई था महेंद्रगढ़ साइड में, कहाँ बता रही थी मुझे पता नहीं, राजस्थान में नाम लिया था उन्होंने कोई। पंद्रह वर्षों में केवल जहर ही सीखा है। पहले हम संतों के पास बैठते थे, सत्संग में जाते थे, कोई द्वेष नहीं था। उन्होंने ऐसा भर दिया, नहीं किसी की सत्संग में न जाएं, किसी से बात ना करें, ये ना करें, वो ना करें। आज ये कथा कथित और पाखंडी ढोंगी गुरु हमारे जीवन को बर्बाद कर रहे हैं। और भोला भाला साधारण इंसान ऐसे कपटी और पाखंडियों के चक्कर में पड़ के अपने जीवन को बर्बाद कर लेता है। जबकि ऐसे ढोंगी, ऐसे पाखंडी लोग आम जन को से, साधारण से जन जो मालिक की बंदगी करता है, सिमरन करता है, उससे तो नीचे आते ही हैं, पापी से भी नीचे चले जाते हैं।
ऐसे लोगों के दर्शन से पाप लगते हैं जो कपट करते हैं, द्वेष रखते हैं, मालिक को भी धोखा देते हैं, संसार को भी धोखा देते हैं। हालांकि मालिक को क्या देंगे, लेकिन लिबास तो मालिक का बना के जो अन्य जीवों को भ्रमित करते हैं वो काल का ग्रास बनता है। भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन जा रहे थे, रास्ते में एक सांप था और उसके बहुत सारी चींटियां उस सांप को खा रही थी। अर्जुन ने प्रश्न किया, भगवान ये क्या है? भगवान श्री कृष्ण ने कहा कुछ नहीं, बस आ जाए। बोला नहीं कुछ तो है, बताइए आप। भगवान श्री कृष्ण ने कहा अरे आ जाओ, कुछ भी नहीं है। तीसरी बार अर्जुन ने कहा नहीं भगवान बात क्या है आप बताइए। नहीं बोला ये सांप है और इसके बहुत सारी चींटियां हैं, ये चींटियां इसका हिसाब चुकता कर रही हैं, खा रही हैं, ये सांप को खा रही है, ये चींटियां इनका हिसाब चुकता कर रही हैं। कैसा हिसाब महाराज? नहीं बोला ये सांप तो गुरु था पिछले जन्म में, अरे चींटियां शिष्य थी, चुन चुन के खा रही हैं। क्यों खा रही हैं? क्योंकि पूरा नहीं था। क्यों खा रही हैं? पूरा भेद जाना नहीं, जीवों को भ्रमित करता है, और जीवों को भ्रमित करने वाला जीव काल का ग्रास बन जाता है। इसलिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, ऐसे लोगों की संगत मत करिए जिसके करने से दोष पैदा होते हों, विकार पैदा होते हों। मालिक के नाम की जो बंदगी, सिमरन करने का भाव जहाँ पैदा नहीं होता हो। और मैं बार बार कहता हूँ क्यों भटकते हो? स्वामी नित्यानंद दयाल का पवित्र स्थान है, गुरुदेव खूब खुद हाजिर है। आपका मन पवित्र है, आपका मन निर्मल है, आपके हृदय में भाव है, चाव है, लगाव है, प्रेम है, प्यास है, मन निर्मल है, तो आपकी बात बन जाएगी। और मन निर्मल तभी होगा जितना सा अभ्यास करेंगे, सिमरन करेंगे, सत्संग करेंगे, संतों की वाणी को ज़्यादा से ज़्यादा कहेंगे। आप जपे औरन को जपावे, कहो नानक निश्चय मुक्ति पावे। जो आप जपता है औरों को उस रास्ते से लगाता है, नानक साहब कहते हैं वो निश्चय ही मुक्ति का अधिकारी है वो जीव। कई बार हमें देखने को ऐसा मिला है कि लोग कहते हैं महाराज मन नहीं लगता, पाठ भी, पूजा भी, जप भी, तप भी, और ईमानदार भी होते हैं। बात समझने की है, ईमानदार भी होते हैं, लेकिन मन में प्रश्न रहता, मन नहीं लगता है।
और दुविधा में आ जाते हैं इन बातों को लेकर के। लेकिन मैं ये कहना चाहूँगा, आप दुविधा में मत आओ, आप सिमरन करें, मन पवित्र है आपका, आप ईमानदार हैं, आप अभ्यास करें, सिमरन करें, सेवा करें, आप किसी की निंदा चुगली ना करें और आप संशय में मत आएं। महाराज जी कहते हैं, राम सुनो या मत सुनो, मोह बिरहन के बैन, दर सास में लाग रहे नितानंद के नैन। सुनो या मत सुनो, ये तो उसका काम है। अर्जी करना, विनती करना, प्रार्थना करना, अर्जी हमारी और मर्जी उनकी। सदगुरु प्यारे की मर्जी मौज उनकी है और अर्ज हमारी है। इसलिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, हमारा काम है अर्ज करना, मंजूर करना उसका काम है। और ध्यान इतना मैं पक्का कह देता हूँ, महाराज जी के पवित्र स्थान पे बैठ के कहता हूँ, आपकी सेवा निष्फल नहीं जाएगी, आपकी पूजा, आपकी प्रार्थना निष्फल नहीं जाएगी, ऐसा नहीं हो सकता है। मन तो लगेगा जब समय घड़ी आएगी, मालिक की मौज हो जाएगी, और ईमानदारी से अभ्यास करेंगे तो मन भी लग जाएगा। क्योंकि मन लगाने के लिए अभ्यास भी चाहिए और सदगुरु की रहमत भी चाहिए। क्योंकि प्रारब्ध के कर्म इतने होते हैं ना, वो लगने नहीं देते हैं। अनंत जन्मों के जो कर्म है वो मन को लगने नहीं देते, रोक लेते हैं। रोकने के साथ साथ हमारा चित्त भी उखड़ जाता है निंदा में, चुगली में। हमें पता भी नहीं होता कि हम क्या कर रहे हैं, हमें पता भी नहीं होता हम क्या कर रहे हैं, और बेकार में सारे जीवन को गंवा के चले जाते हैं। इसलिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, ये मानव जीवन को सार्थक करना है, ईमानदारी से परमपिता परमात्मा को याद करना है। पवित्र मन से मालिक को याद करेंगे तो जीवन सार्थक होगा, जीवन में सुधार होगा, जीवन का कल्याण हो-, होगा। इसलिए आप बार बार अभ्यास, सेवा और सिमरन में मन लगाएं। एक छोटा सा उदाहरण आता है, टाइम काफी कम है, एक छोटा सा उदाहरण है। एक मधुसूदन नाम का महात्मा था।
वो गीता पे टीका लिखने लगा। किसी फकीर ने कहा, आप गीताकार से मिले हैं, भगवान श्री कृष्ण से मिले हैं? ने बोला नहीं। फिर गीता पे टीका क्यों लिख रहे? ने बोला वो कब हुए और मैं कब उनसे कैसे मिला जाएगा? महात्मा ने कहा मधुसूदन से मिला जा सकता है। कैसे? ने बोला ये अनुष्ठान करिए आप छह महीने, हे मधुसूदन आपका मिलन हो जाएगा भगवान श्री कृष्ण से। मधुसूदन ने छह महीने तक अनुष्ठान किया, भगवान श्री कृष्ण के दर्शन नहीं हुए। उन्होंने सोचा कि जाप करने में कोई फर्क रह गया होगा, दोबारा किया छह महीने, फिर भी दर्शन नहीं हुए। दो बार करने से बारह महीने बीत गए, पूरा एक वर्ष। तो मधुसूदन ने कहा ऐसे श्री कृष्ण कहाँ से आएंगे, झूठी और पाखंड की बातें हैं, ऐसी थोड़ी आते हैं। और ऊब गया। अब गीता पे टीका भी नहीं करना है, ऊब के चला गया। ऊब के गया 300-400 किलोमीटर दूर। जब वो गाड़ी से नीचे जा रहा, उतर रहा था, तो एक व्यक्ति ने कहा, बस स्वामी जी दो ही बार में ऊब गए। मधुसूदन के होश उठ गए, अरे मेरे बाप, मैं जानता हूं, श्री कृष्ण जानता है, तेरे को कैसे पता चला? दो बार में ही ऊब गया। हाँ ऊब के, बोले ये बताओ ऊब के आए हो कि नहीं आए हो? बोले हाँ मैं ऊब के आया हूँ, दो ही बार अनुष्ठान किया था, ये सच है, पर तेरे को कैसे पता चला? उस व्यक्ति ने कहा मैंने एक भूत बस किया है और मेरे भूत ने मुझे बताया, एक क्रिया की है मैंने, वो उसके अंतर्गत आती है, उसने बताया कि आप ऐसे करके आए। बोला तेरा भूत दिखता है? बोला हाँ दिखता है, मुझे दिखाओ। ये होता भी एक नहीं, ये झूठ बोलते हैं लोग। उन्होंने कहा ये जाप करो दिख जाएगा। जाप किया, बहत्तर घंटे वो भी नहीं आया, वो भी नहीं आया, नहीं आया। मधुसूदन ने कहा पकड़ तेरी माला गंठी, तेरा भूतड़ा भी मेरे पास नहीं आया है। नहीं ठहर मैं पूछता हूँ मामला क्या है। उन्होंने पूछा तो मधुसूदन से उन्होंने कहा कि मधुसूदन ने मालिक के नाम का इतना जाप किया है, कि मैं मधुसूदन के पास नहीं जा सकता, इतनी ताकत मधुसूदन को आ गई है। लेकिन मधुसूदन को श्री कृष्ण के दर्शन इसलिए नहीं हुए, इन्होंने पिछले जन्म में दो ब्रह्म हत्या कर रखी थी। क्या कर रखी थी? पिछले जन्म में दो ब्रह्म हत्या कर रखी थी, उसकी वजह से इसको दर्शन नहीं हुए। दो अनुष्ठान करने से ब्रह्म हत्या का दोष खत्म हो गया है, अभी अनुष्ठान करे तो इसको दर्शन हो जाएंगे। तीसरी बार मधुसूदन ने अनुष्ठान किया, दर्शन हो गए। क्यों? क्योंकि उस वक्त ज्यादा प्यास लग गई थी, भाव ज्यादा बन गया था, समर्पण ज्यादा हो गया था, ये जच गया उसको कि हाँ ऐसा हो सकता है। फिर उनको दर्शन हुए और दर्शन हुए तो उन्होंने गीता पे टीका लिखी। यहाँ इस एरिया में नहीं मिलती है मधुसूदन गीता, वाराणसी इलाहाबाद साइड में है। ये उदाहरण मैं इसलिए कह रहा हूं, बात जो समझने की है, बहुत सारे लोग मधुसूदन को दर्शन नहीं हुए। क्यों नहीं हुए मधुसूदन को दर्शन? दो बार में, क्योंकि पिछले जन्म के दोष थे, पिछला जन्म का ब्रह्म हत्या का दोष था, दर्शन नहीं हो पाए। ऐसे ही कई बार हमारे प्रारब्ध के जो गूढ़ बात है, इन भूत के फलानी चक्रों में मत पड़ना, पर जो मैं कहना चाहता हूं, कई बार हम अभ्यास करते हैं, ध्यान नहीं लगने का कारण ये होता है कि प्रारब्ध कमजोर होने की वजह से व्यक्ति का ध्यान नहीं लग पाता। प्रारब्ध कमजोर होने की वजह से व्यक्ति भटक जाता है। आज के सत्संग से इस बात के ऊपर जोर देना है, भटकना नहीं। भाई दर्शन हो ना हो उसका काम है। swami nitanand ji maharaj को मानते हैं ना, जब वो अपने वचन को कहते हैं, राम सुनो या मत सुनो मोह बिरहन के बैन, दर्श आस में लाग रहे नितानंद के नैन। भाई दर्शन हो या मत हो, सुनो या मत सुनो, मेरा काम है प्रार्थना करना। और जब हमारा इतना निर्मल जीवन हो जाएगा, कि हमें कोई शिकायत नहीं है, भाई वो तो उसका काम है दर्शन देना, शिकायत नहीं, क्यों नहीं हो रहे ये शिकायत नहीं, रोए क्या कारण है, और विरह पैदा हो और चाव पैदा हो, भीतर रोऊं दादे भीतर करूं पुकार, नितानंद भीतर कटे लगी विरह तलवार, भीतर विरह की तलवार लगी। ऐसा रोना तो अच्छी बात है, लेकिन नहीं होए इससे मुंह मोड़ना गलत है। कई बार हम ऐसा ही करते हैं कि मुझे तो कई वर्ष हो गया अभ्यास करते, मेरा ध्यान नहीं लगा। आपने भीतर झांक के देखा है क्यों नहीं लगा? क्योंकि मन विचार में क्या चल रहा है। क्या आपके जीवन में ऐसा है आप क्षमा कर सकते हो, माफ कर सकते हो? क्या आपके जीवन में ऐसा है संत का दुश्मन को भी कर दे माफ, कर सकते हो? नहीं। नुगरा से बचना चाहिए, ये अच्छी बात है, नुगरा तो बचे, पर अपने भीतर जहर ना रखें किसी के प्रति। क्षमा बढ़न को चाहिए, माफ करने वाला बड़ा होता है। किसी के प्रति लगा निंदा का भाव नहीं, अपमान का भाव नहीं, नहीं भाई। शोभा देवा और को लेना अपना नाम, वो मालिक भी शोभा किसी और को देता है, संत को शोभा दे देता है। ऐसा जब हम बन जाएं कि भाई चल आप अच्छे हो, आप करो, आप करो, चलो आप आगे हो जाओ, और औरों को चलो भाई चलो ये सेवा करो भाई, सिमरन करो। जब इतना निर्मल मन हो जाता है, आज दस सेवा कर, चलो भाई और बढ़ेंगे दस पंद्रह और, जब इतना निर्मल मन, कबीर मन निर्मल भया, कबीर मन निर्मल भया, जैसे गंगा नीर पाछा लाग्या हरि फिरे, कह कबीर कबीर तेरे पाछा हरि लाग्या फिरेगा, तेरे संग डोलेगा। ये सच्चाई है कि आपका मन जब ऐसे हो जाएगा, कहीं ना कहीं हम ही बाधा हैं अपने विचारों के, कहीं ना कहीं हम ही बाधा हैं अपनी यात्रा के, कहीं ना कहीं हम ऊंच नीचता के विचारों में रहते हैं, जिसकी वजह से हमारी आंतरिक यात्रा नहीं हो पाती। और ध्यान रहे, आपके पास चाहे दुनिया के सोना के महल हों, अगर आपको आंतरिक यात्रा नहीं हुई, सोना महल काम नहीं आएंगे, आत्मा अकेली जाएगी। आप अकेला संग ना कोई, और जमपुर भया उतारा। नंगे पांव कटीला मार्ग अति उद्यान अपारा, आप अकेला संग ना कोई, जमपुर भया उतारा। वह आप अकेला होगा, कोई संग साथी भी ना होगा, और जमपुर में उतार देंगे।
जम की नगरी में उतार देंगे। और वहां तो क्या होता है, आप मैं कई बार बोल चुका हूं, नरक के कुंड अग्नि दधके खड़ी, राम की भक्ति बिन वहां बसेरा। जहां अग्नि धधक रही है, नरक के कुंड भरे हैं, अग्नि धधक रही है, राम की भक्ति बिन वहां बसेरा। उल्ट पाए ओधा किया, ऊपर ने पा नीचे सिर कर देंगे, लटका देंगे। ज्ञान जांगड़ा में महाराज जी खुद कहें ये बात ऐसा होगा। इसलिए सदगुरु की प्यारी साध संगत जी, अपने विचारों में बदलाव लाएं, और अपना विचार में बदलाव आ गया तो मालिक के नाम की यही है सिमरन, यही है सेवा। अगर विचार ठीक नहीं तो फिर गलत, सारा जीवन बर्बाद हो जाएगा। आप जपे और उनको जपावे, कहो नानक निश्चय मुक्ति पावे। आप भी मालिक के नाम का सिमरन करे और और को भी कहे भाई सिमरन किया करो। भाई चलो आज विनती है गुरु दरबार में, चलो हाजिरी लगा के आएंगे। महाराज जी का हाजिरी लगाना है हमने, हमारा काम हाजिरी लगाना, उनका काम है मंजूर करना। भी आप पूर्णिमा है, बिन इतवार की विनती है, शनिवार ध्यान है, कितना कुछ हो रहा है। महाराज एक बात नोट करना, हमारे पास समय पचास साठ सत्तर साल का होगा, किसी का सौ साल का होगा। क्या फिर दोबारा आएंगे इस पवित्र प्रांगण के दर्शन करने? कोई आया है फिर कोई आएगा? हजारों हजारों जन्मों से हमारा जीव भटक रहा है, कभी कहीं कभी कहीं कभी कहीं, कभी किसी योनि में, कभी किसी योनि में। आज सदगुरु की रहमत हुई है, jatela dham के दर्शन हुए। तो इसलिए पक्का निश्चय करो, नहीं भाई सेवा भी करनी है और बेनती में भी शामिल होना है। नितानंद सामर्थ है, सामर्थ धनी है, जिसका किया मेट सके न कोई। ऐसे पूर्ण धनी के रात दिवस गुण गाए, दिन रात गुण गावे जितना हो सके। संत के वचन को सिरोधार्य मान के अपने जीवन का कल्याण करें। परमपिता परमात्मा ने मौका दिया है, ये अवसर फिर बार बार हाथ नहीं आएगा। बोल सदगुरुदेव महाराज की।